हाँ भाई दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो कल के लाइफ लेसन में एक पॉइंट और एडिशन है आज के जीवन ज्ञान पे। और चाहे कॉन्ट्रास्ट में लगाओ या फिर दूसरे कंटेक्स्ट में लगाओ, बट एक चीज़ ये भी है कि कई बार आप लोगों ने सुना भी होगा कि अगर किसी चीज़ को आप शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उसे आपका बनाने में लग जाती है और कई चीज़ों पे सेट भी बैठता है, बातें समझ भी आती है। वो शायद सच भी है मेरे ख्याल से, कई सेंस में, कई चीज़ों में। तो यही है कि लगे रहो, डटे रहो, जुटे रहो प्यार को पाने के लिए, प्यार को मनाने के लिए। बट आपकी जो कोशिशें हैं ना, वो कोशिशें बिल्कुल दिल से नहीं होनी चाहिए, थोड़ा बहुत दिमाग भी लगाना पड़ेगा। दिल बेवकूफ़ है बड़ा, और दिल तो बच्चा है जी, और बच्चों की शादी नहीं की जाती, बच्चों से प्यार किया जाता है लेकिन बच्चे प्यार नहीं कर सकते, उन्हें पता ही नहीं है प्यार कैसे होगा, कैसे मनाया जाता है। कहते हैं ना बच्चों को मनाना भी नहीं आता। तो दिल तो बच्चा है जी। अब जब मनाने की बात होती है, जब शिद्दत की बात आती है, डेफिनेटली पहला स्टेप आपने किया शिद्दत के साथ चाहा किसी को, दूसरा स्टेप आपने किया कि उसे विजुअलाइज करने लगे दिमाग में, सोचने लगे कि आप कैसे मनाओगे, प्लान्स बनाने लगे। तीसरा स्टेप आपका प्लान्स बनने लगे हैं। चौथा प्लान आप एग्जीक्यूट करते हो उन प्लान्स को, और जब एग्जीक्यूट होने लग जाते हैं तो कहीं ना कहीं पे कमी पेशी रह जाती है। तो पांचवा लाइफ लेसन आता है। पांचवा पॉइंट, उसको इवेलुएट करो, उन चीज़ों को देखो कहीं कहीं पे कहाँ कमी रह जाती है, सामने वाले को एनालाइज करो, कोलेट करो एंड डिसेमिनेट करो। तो ये है मतलब कुछ स्टेप्स जो आपको सोच समझ के लेने पड़ेंगे अगर आप अपनी ज़िंदगी का प्यार पाना चाहते हैं। मैं अपने आसपास देख रहा हूँ, बहुत सारे दोस्त हैं मेरे जो प्यार में धोखा खाए हुए हैं, जिनको या तो अपना चुनिंदा प्यार नहीं मिला, मतलब लाइफ पार्टनर नहीं मिला, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, दोनों की बात कर रहा हूँ मैं इसमें, या फिर मिला तो सही पर पूरा नहीं मिला, या फिर कहीं ना कहीं पे कुछ ना कुछ इश्यूज़ हुए। तो कुछ तो पॉइंट हो सकता है, मतलब कोई दिक्कत परेशानी हुई, किसी को मिला तो जल्दी छूट गया। तो ये सारी चीज़ें हैं यार। अब आप सोच लीजिए क्या कमी रह जाती है, क्यों मिलने के बाद भी लोग बिछड़ जाते हैं और क्यों प्यार कम हो जाता है। This is a continuous step इसके ऊपर फिर किसी रोज़ बात करेंगे लंबी बट uh, वही है यार, शिद्दत के साथ प्यार करो, थोड़ा बहुत दिमाग भी लगाओ, थोड़ा बहुत दिमाग चाहिए। केवल दिल से काम नहीं चलता है, थोड़ा सोच समझ के करोगे ना, बोलते हैं कि जहाँ पे दिमाग आ जाता है वहाँ पे प्यार नहीं रहता, चूतिए लोग हैं वो, ऐसा कुछ नहीं होता। तो आज का छोटा सा life lesson, sorry for the the tone, but ऐसा नहीं होता है। थोड़ा बहुत सोचना पड़ेगा आपको, नहीं सोचेंगे तो आगे जाके धोखा खाएँगे और आगे जाके पछताएँगे उस चीज़ से। तो आगे धोखा खाने से, पछताने से अच्छा है कि पहले ही थोड़ा सा सोच समझ के एक्शन लो, स्टेप्स लो, तो आप आगे शायद संभल जाए, चीज़ों को अच्छे तरीके से संभाल पाए। इस पर आप लोगों की राय क्या मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा और जुड़े रहिएगा डेली वीडियोस के लिए। Till then stay happy, stay healthy, no sorrow, until tomorrow. खुश रहो, बाकियों को खुश रखो। जय हिंद, जय भारत।